नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Higher Education में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त राहुल। और आज के इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं ba economics honours के अंदर दिल्ली में एडमिशन कैसे लेते हैं। साथ ही साथ हम जानेंगे कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज इस कोर्स को ऑफर करती है, एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस, एलिजिबिलिटी, साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे कॉलेजेस के ऑप्शन, फीस स्ट्रक्चर के बारे में A to Z information आज आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। दिल्ली में ba economics जो मेन दो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो है delhi university और IP university. Delhi University is central government university and IP state government university. दोनों के एग्ज़ाम पैटर्न दोनों ही काफ़ी डिफरेंट है। सो पहले हम डिस्कस करते हैं स्पेसिफिकली delhi university के बारे में। सो DU में अगर आपको एडमिशन लेना है ba economics honours में, सो आपको du jat का एग्ज़ाम देना होता है और वही एग्ज़ाम कॉमन है BBA, BMS and BBA FIA, साथ ही साथ ba economics, इन ऑप्शंस के लिए आपको सेम एक एग्ज़ाम देना होता है du jat का। सो जब आप इस एग्ज़ाम को देते हो तो इसकी एलिजिबिलिटी होती है क्लास 12th के अंदर 60% मार्क्स आपके होने चाहिए, maths and English is compulsory. इसके अलावा जब आप इस एग्ज़ाम को दोगे तो उसमें चार सेक्शन पूछे जाते हैं, English language and comprehension, logical reasoning, quantitative aptitude और साथ में जनरल अवेयरनेस, चार सेक्शन पूछे जाते हैं। और ये जो टोटल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं 100 होते हैं delhi university में। इसके बाद हम बात करते हैं ip university की। सो ip university में ba economics करने के लिए आपकी जो एलिजिबिलिटी है वो है 50% marks in your class 12th, जिसमें मैथ्स और इंग्लिश कंपलसरी है। किसी भी रिकॉग्नाइज स्टेट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट बोर्ड से आपने स्टडी करी हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद हम बात करते हैं ip university ba economics के एंट्रेंस एग्जाम सिलेबस के बारे में, पैटर्न के बारे में। सो पैटर्न क्या है कि इंग्लिश जो है, जनरल इंग्लिश आपसे पूछी जाती है 20%, जो कॉम्प्रहेंशन होता है, नाउन्स, प्रोनाउंस और जो synonyms, antonyms, sentence rearrangement, parajumble words, तो ये सब आता है जनरल इंग्लिश के अंदर, 20% ये पूछा जाता है। इकोनॉमिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स आता है 40% और मैथमेटिक्स is your 40%। जो मैथमेटिक्स है ये 11th 12th के पोर्शन में से पूछा जाता है, सिर्फ 12th का नहीं, 11th and 12th दोनों को कंबाइन करके बनाया जाता है। सो ये है इसका एग्जाम पैटर्न और इसके अंदर 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इस साल लास्ट ईयर जो था 150 क्वेश्चन पूछे जाते थे, इस साल 100 क्वेश्चन आएंगे, वो भी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। सो इसके बाद हम बात करते हैं ba economics के जो कॉलेजेस के ऑप्शन है आपके पास ip university में। काफ़ी सारे बच्चे बहुत टाइम से मेरे से बोल रहे थे कि सर कॉलेज के ऑप्शन हमको नहीं मिल रहे हैं, तो हमारे पास 4 कॉलेजेस हैं जो ba economics कराते हैं। Delhi Institute of Rural Development DIRD जो करनाल रोड पे है, Nangli Poona, Fairfield Institute of Management and Technology Kapashera, Maharaja Agrasen Institute of Technology Management Rohini, Vivekananda Institute of Professional Studies Pitampura, ये टॉप कॉलेज है आईपी का, और महाराजा अग्रसेन। सो आपके पास देख सकते हो आप अपने स्क्रीन पे इनका फीस स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है। तो DIRD और फेयरफील्ड का जो fees structure that is 63,800। ये फीस स्ट्रक्चर भी मैंने आपके लिए इन्फॉर्मेशन निकाली है काफ़ी मुश्किल से। सो जो इन दोनों कॉलेज की फ़ीस है वो है 63,800 और MAIT and Vivekananda VIPS college की जो फीस है वो है 83,800। सो ये थ्री ये पर ईयर की फ़ीस है, ये 3 इयर्स की मत समझना आप, ये फर्स्ट ईयर की फ़ीस है, वैसे ही सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर ऐसे ही आपसे ली जाएगी। तो पर ईयर की फ़ीस आपके सामने है। इसके बाद बात हम करते हैं इनकी कट ऑफ की। सो कट ऑफ आप देख सकते हो अपने स्क्रीन पे। Delhi institute of rural development जो इसकी कट ऑफ जाती है GNGND में। सो जनरल दिल्ली, GNGND का मतलब है जनरल दिल्ली। सो इनकी जो मैक्सिमम कट ऑफ जाती है 1547, मिनिमम रैंक जाती है 1170। FIMT Fairfield की जो मिनिमम रैंक है 1000 है और मैक्सिमम रैंक है 1545 जनरल दिल्ली के लिए। सो जो जनरल दिल्ली है उनके लिए 85% सीट्स रिजर्व्ड है, आउटसाइड दिल्ली स्टूडेंट्स के लिए 15% सीट्स रिजर्व्ड है। इसके बाद हम बात करते हैं Vivekananda institute of professional studies. So VIPS की सॉरी MAIT की, महाराजा अग्रसेन की जो मिनिमम रैंक गई है वो है 34 और मैक्सिमम रैंक है 1106। सो इसके बाद हम बात करते हैं विवेकानंद इंस्टीट्यूट की। तो Vivekananda institute of professional studies में मिनिमम रैंक जाता है आपका 21 और मैक्सिमम रैंक जा रहा है 1083। तो ये कट ऑफ गई थी लास्ट ईयर की। और इस एग्ज़ाम में जो बच्चे अपीयर करते हैं वो मोस्टली 3000 टू 3500 स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं। सो ये इनकी लास्ट रैंक जाती है। तो ये इनकी कट ऑफ है BA economics honours की। तो आप देख सकते हैं पॉज करके अच्छी तरीके से, और आपको काफ़ी मेरे ख्याल से आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे BA economics honours को लेकर IP university में। अगर आपका कोई भी डाउट है, क्वेरी, आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा बीटेक कॉलेजेस के ऑप्शन हमारे पास दिल्ली में क्या क्या है, IP university के बिहाफ पे आप कैसे एडमिशन ले सकते हो और काउंसलिंग कैसे अटेंड करते हैं, ये सारी डिस्कशन हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और इसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक कीजिए और बने रहिए हमारे चैनल Higher Education के साथ इसी तरीके के एजुकेशनल कॉन्टेंट के लिए। Thank you so much.